तो गुर्मानी इस फ्रेंड्स तो आप लोग से जहां पर यहां को शलोंगे तब तक हमने बूर्स मॉडल और हाइडोजन स्पेक्ट्रम काफी हद तक कम्रीट कर लिया है तो अब हमारा जो नेक्स टॉपिक है विटा ठीक है वो है फोटो एलेक्टरिफेट बन विपोर फोट क्विशन जो बचेलो बागे पर एड्वांस लेवल के क्विशन अच्छे कोईशन साथ है तो उनको पहले करेंगे तो टाइम बचाने के लिए पाले ही लिए है। तो तो या इस कंटिनी आवार क्विक नाव ठीक है। तो मैंने कोईशन ये लिख्आ है कि भाया के दो क्व आफ आव को अबंगल आवरज और भीपोर वीरिई जर नटोर चीजि जार एप में आप एक enter से निवर आव लॉड़ लेव फिस police में अजय जेव यॉ एपा प्राफ लेडरी लॉड अवन इड़ल ऑर यह वे जी लॉर ऑर चाएंग अज laws समंझा करें कि क्या क्या चाहता है है ना बोला है हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रोन है निकालना मुझे एंड के वैलियू भी निकालना तो बस हाइड्रोजन लाइक स्पीसिस अबट है नहीं वैक्ट्रोजन है तो यह ऐसा यह सोचके डारेक्ट फॉर्मला मट पुट कर जाना कि 0.585 इलेक्ट्रोन वोट दोता ह होता है या तीसरे लेवल का तो ऐसा नहीं को समझे आप बोला है है इस तरीके से कहानी होगी अब क्या बोलना है इन ट्रांजिशन से जब हो रहा है मतारा एंट्व से जब वह मजा रहा है तो आपको शायद पता होगा कि जब यह नबर ऑफ जो कमेंना आपको ग्रांड एंट्वाट बाते हैं और यह नबर ऑफ जो कितने हैं, so n2 minus n1 into n2 minus n1 plus 1 equal to 6 divided by 2, क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, क्योंगी 6 different wavelength उसमें दिया हुआ, देखे यहां पर, ठीक है, now n2 minus n1, n2 minus n1 plus 1 को 12 के बराबर कर सकता हूँ, now multiply this 2, so you will get n2 minus n1 का whole square, okay, plus n2 minus n1 minus 12, क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, विल्कुल लिख सकता हूँ, कोई विश्यों नहीं है, अब यह क्या quantity equation ही बना है, x square plus x minus c, minus c equal to 0, इसके root निकालने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, root निकालने के लिए है, आपको याद होगा, minus b, okay, now what is the value of b, b is 1, okay, plus minus, ठीक है, ax square plus bx minus c, वहीं आपने जो quantity equation बढ़ा हूँ, इनिशली, तो discriminant method लगारे हैं लोग, तो यहाँ पे b square minus 4 एसी, तो b square तो मेरा again 1 is square, minus minus plus 4, a तो 1 हो गया मेरा, और c कितना है मेरा, very good, 12, okay, divided by 2a, यह again मेरा 1 हो जाएगा, तो इसको मैं लिख सकता, 1 plus minus c कितना हो जाएगा, 48 plus 9, 49, under root 49 by 2, तो अब देखो, n2 minus n1 की जो value होगी बेटा, simple सा बात है, negative नहीं हो सकती, अगर आप 7 लेते हो, let's say, 1 plus minus 7 by 2, अगर आप 1 minus 7 लेते हो, 10 to minus n1 कभी भी negative नहीं हो सकती है, क्योंकि n2 should be greater than n1, n2 should be greater than n1 तो भी ये चीज़े possible हो सकती है, तो मैं क्या बहु सकता, n2 minus n1, 1 plus 7 by 2, कितना, 4 आना चाहिए था, एक मिनाट, 4, n2 minus n1 equal to 4, now, I hope sir, you are getting your answer now, ठीक है, तो यहां तक हमें बता चली है, n2 minus n1 तो क्या है मेरा 4 है, अब आप समझे बात को, और उसने क्या दिया हुआ, इसने दिया हुआ, 0.85 electron volt और 0.55 electron volt, 0.85 electron volt और 0.55 electron volt, अब बात को समझे थोड़ा, इसने एनर्जी दिया, अब आपको डिसाइंड ये करना पड़ेगा, तो आपको पता ही होगा, मैंने आपको बता है होगा कि नूकलेस के पास जो आर्बिट रहता है, इनर्जी ऑफिस सी बात है, magnitude-wise तो ज़्यादा रहती है, बात हम ये value कहा रहेगी, ज़्यादा रहेगी, तो इसको मैं बोल सकता है, ये तो 0.85 होगा, minus 0.85 और ये पर ये क्या होगा, minus 0.54, क्योंकि जैसे जैसा हम दूर जाता है, रेडियस के साथ एनर्जी भी बढ़ती है, आपको मैंने पहले भी बताया हो है, तो now, what is our next thing, हाँ, now, हम इना देखे, अब आपको मुझे पता है, कि minus 0.854 मैं लिख सकता हूँ, minus 13.6, Z square by N1 square, this or this cancel, और मैं इसको ऐसा भी रख सकता हूँ, minus 0.544, minus 13.6, Z square by N2 square, ठीक है, हम मैं क्या कर रहा हूँ, डिवाइड कर दे रहा हूँ, इन दोनों को, 0.544 by 0.85, यह अप्रॉक्सिमेटल यह वैल्यू आती है, N2 square by, एक मेना का, ओके, स्वारी, उपर वाले को नीचे सिर्फ डिवाइड कर दो, ठीक है, this or this, cancel, तो 0.85 by 0.544 is equal to कितना हो जाएगा, N2 square by N1 square, तो N2 by N1 जो हो जाएगा, 0.85 by 0.544, यह अप्रॉक्सिमेटल यह 1.25 आता है, कितने तंस अता है, 1.25 तंस, चेक है, Now, coming to the point, अब N2 बराबर कितना हो जाएगा, 1.25 times of N1, So, मगर मैं यह को इदर पुट करू, So, 1.25 times of N1 minus N1 is equal to 4, Okay, Now, Now, you will get this answer, 0.25 N1 equal to 4, So, N1 बराबर कितना हो जाएगा, 400 by 25, तो आप अप्रॉक्सिमेटल यह समलों कितने तंस हो जाएगा, यह हो जाएगा, 80, और यह हो जाएगा, 5, यह हो जाएगा, 16, So, N1, 16 आ है मेरा, Now, what will be the value of N2, तो आप जस्ट पुट कर दीजे, N2 यू विल गेट, N2 बराबर कितना हो जाएगा, 4 प्लस N1, 4 प्लस N1, तो मतलब कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा, क्या हो जाएगा, 16, अब बोल किया रहा है, तो N1 और N2 को पहले मुझे समझ में आ गई है, कि मुझे कैसर मिलेगा ये चीज़, ठीक है, Now, next thing क्या बोला, उसने find the atomic value, ये तो मतलब पार्ट सेकंड तो मेरा रख फतम हो गया यहाँ पर, पार्ट बन क्या बोला, find the atomic number N1 आपको बता ही है, तो minus 0.85, sorry, 13.6 into Z square by, यहाँ पर कितना, N1 कितना मैंने निकाला था, N1 मैंने 6, N1 12 आ यहाँ, 16, 16, oh sorry, my mistake, यहाँ पर, हाई न, कुछ गड़ बढ़ी है, 80, 16, 16 plus 4, 20, my mistake, this is 20, ठीक है, तो 16 का square, तो you will get Z, Z by, if calculating by Z, you will get the answer 3, LN 3 plus का यह answer हो, ठीक है, अब यहाँ भी केतना होगा, यह होगा, यह होगा 16, यह 16, 17, 18, 19, okay, now, Z आए गया, आपको longest wavelength कहा मिलेगा, longest wavelength इस transition में मिलेगा, किस transition में मिलेगा, इस transition में आपको longest wavelength मिलेगा, आपको से देखें, बटा, जैसे जैसे हम आकिर आपका, energy gap को जो क्या होगा, घटते जाजेगा, आपको यहां कि मैंने बताए होगा, E2 minus C1, should be less than क्या होगा, E3 minus C2, तो जैसे जैसे energy जाते जाओगे, तो 20 से 19 की energy gap होगा, सबसे कम होगा, इसका wavelength सबसे जादा इसी होगा, तो 1 by lambda put करके आपका आका सबसे रह इंटू, Z square 1 by 19 square minus 1 by 20 square, इस तरीके सम्ट क्या कर सकते हैं, वह बहुत कर सकते हैं, ठीके पहर बच्छो, अब हमारा जो है next question है next question थोड़ा अच्छा है वो भी इस लेवल पे okay now let an be the let an be the area enclosed by the end of orbit in a hydrogen atom find a slope of the end a1 और n की बीच में निकालना है तो समझ यह बात को an जो area होगा वो कौन सा area होगा obviously बात है हम circular orbit को ही मानते है right क्योंकि जो orbit होता होता है circular nature का होता है तो something कुछ कहा नहीं इस तरीके सोगी यह ऐसा होगा यह rn होगा तो यह जो area होगा इसको let an मैं मैंने माना तो यह कितना हो जाएगा पाई run square तो अगर मैं a1 बार रहें तो क्या हो जाएगा न farmers किया लिख सकता हूँ धोनों तरफ मैं ln ले लेता हूं lun는 run' by r1 का क्यों एलन की बीच में इसलिए तो एलन ए एन वाइवन को में लिख सकता हूं 2 एलन आरन वाइवन ओके नौ तू एलन आरन को में क्या लिख सकता हूं 0.529 इंटो क्या एंवन एंट स्कार बाइस आ से इसनीं क्या वाइवन को डाइसर और झारन इसलिक मान इसलिक रफू एलन एन वाइवन क्या गान एंट वाइवन होगा 3 00529 सॉरी ठीक है ना विस विसलिक कैन्सल तो अगें यह विहां यह जाये गए तो 4 हैलन एन इसपल टो ल एल यहां से में हमारा बोर सब्सक्राइब करवा कि आपको मैंने पूरे तरीके से संधा दिया है आपको कोई तकलिफ नहीं आई होगे नाव करते हैं अब हम करेंगे लिमिटेशन बोर्स मॉडल और उसके बाद हम फोड़े लेक्रेट करें आज के से संधा बड़ा जाएगा तो थोड़ा कंसेंट्रेशन बना के चलिएगा ठीक है नाव लिमिटेशन के अगर मैं बात करूं है तीक है है कि अब आपको याद होता मैंने एक बात आपको बताया थी कि दुनिया में कोई चीपर्फेक्ट नहीं होती है राइट कोई भी चीज निकली तो उसमें कुछ ना कुछ कमी रहती ही रहती है दो वैसे भी जैसे रदर फोन ने रदर फोन ने निकाला तो अपने बहुत बढ़ा अटमिक था लेकिन उसकी गलती किसी नहीं निकाली वैसे बोर ने भी जो अपने अटमिक मॉडल दे तो करक तो कंप्रीट लिवो भी कहीं तक अपने तरह सही नहीं था और उसमें क्या डिपॉल्ट थी चलो भूर्णिसी के बाद करते हैं लिमिटेशन आप ल बोर्स अटमिक मॉडल बोर्स अटमिक मॉडल आखिर क्या के लिमिटेशन थी बोर्स अटमिक मॉडल के ठीक है तो पहला इट इस वैलिड अनली पोर सिंगल इलक्ट्रों सिस्टम या इसको बहुत सब्सक्राइब है इस नौट वैलिड पॉर इस नौट वैलिड पॉर मर्टी इलक्ट्रों सिस्टम तो यहां तरह आपको प्यार बच्छे समझ महें क्योंकि मैंने आपको पहले ही दिन कि आप पॉस्टिलेट समसाथ याद करें मैंने आपको बताते हैं कि बोर्स का अटमिक मॉडल सिर्फ उन एक सिर्फ एक इलेक्ट्रों होता है लाइक हाइडरोजन हिलियम प्लस लाइक टू प्लस भी बेरेलियम 3 प्लस तो इन समपे है यह मेरा बोर्स का अटमिक मॉडल अपनी के बढ़ होता बागी मल्टी एलेक्रों सिस्टम पे वह कभी भी वैलिड नहीं होता है ठीक है सेकेंड त प्लसः नहीं है कि सूच्छच इस थानकी कि पया राइक will if a source of spectral line is subjected to electric magnetic field or electric field then finer lines are formed near by spectral line कहने का मतलब क्या है कि मान लो जो source याद करीवें मैंने आपको बोस का मद रेकिक हमें यहां पर क्यों एक स्पेक्ट्र लाइन के पास में आजू बाज़ देखो बहुत जाज तो नहीं दिखा पर होगा तो बहुत सारी चोट चोट पतली पतली लाइन सब्सक्राइज नहीं दिया था और यह कहीं ना कहीं इसके फेल्यर होने का सबसे बड़ा इसके बाद क्या हुदर इफ इस प्लिटिंग ओफ लाइंस इंटो फाइनर लाइंस इन प्रेजेंट और मेंगनेटिक इस काल्ड जीमन इफेक्ट बोलते हैं क्या तो देश को जीमन इफेक्ट एंड इफ इस इस प्लिट्स इन इलेक्ट्रिक फिल तो यहां तक आपको सारी बच्चों क्लियर आगई होगी यह बात है चिक है तो यह एक्स्प्लाइशन कहीं नहीं दे पाई था बट ऐसा नहीं कि सारी बात है जो उसने बात बताई कि शेल एनर्जी शेल की जो बात उसने कहीं थी वह नो डाउट आज तक उस बात को फोलो किया जाता है कि अनर्जी शेल होते है अटम के अंदर एंवन एंटो एंट्री इंफनाइट तो यह बात मतब सही थी उसके वह पहल नहीं होता हर बात पे जो कुछ बात को एक्स्प्लेशन नहीं दे पाया था ठीक है नाओ आउर नेक्स अनर्टो पकिल्टिक इसमा कर। कहता है वह बात कि बाता है अटी हौता क्या पूटैलेक्ट एखड़ी में संब श्क्राणी क isn is irradiated on a photoelectric substance whenever any electromagnetic radiation is irradiated on a photoelectric substance then electron comes out of surface with some kinetic energy is called as photoelectric effect what is photoelectric effect suppose this is a photoelectric substance what is photoelectric substance how is this substance the light to get you the electron i have to get you photoelectric substance how is this the same energy like sodium sodium yes photoelectric effect and show this is the perfect metal for the photoelectric effect because its energy and energy the electron emit the electron emit the electron emit अगा आधका पाजा है यहाँ सफचान सब्सक्राइब हो कि माला यहां से कोई वरके मेंवनिटम को पॉल में बाहर हो स्थ करता एल्यक् POL आपको लेड़िंप कंणिया कि यह सब्सक्राइब कि बाहर निकलेगा और ले जुरुं को पहले बता यह तो हित आपको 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 क्या बैब दर्सम नेचर को होता है तो यहां तक आपको समझ में आगेंगे अब जैसे सब्सक्रों करो अब आखी इसमें एक और पॉइंट आता है ठीक है नोट बना के पॉइंट है ठीक है अब वो पॉइंट क्या है तो पहले मिली देता हूं फिर मैं आपको समझा होंगा यह बड़ याद रखने है बीटा मिनिमम मैंने यहां पर दिखा दा मिनिमम एनरजी रिक्वाइड टो इजक्त दो है आता है अग्वाइड आता हूं की विपट विबताइड टो इंट आता हूं हूं ग्यादिए energy but without kinetic energy but without kinetic energy to the outer surface but without kinetic energy is called threshold energy or work function is called threshold energy or work function minimum energy आपको चाहिए इस सबस्टांस को ताकि इसका electron बार निकल जाए ठीक है उस उस energy को क्या बोलते हैं work function बोलते हैं threshold energy बोलते हैं आई बास समझ में मतब समझो बात को कि जैसे suppose को रो यहां पे कोई मैटल है electron magnetic wave टक राया electron absorb क्या सिर्फ सर्फेस तक आया बट यहां पर काइनेटिक एनर्जी उसकी जीरो होई मतब जो एनर्जी आपको सर्फेस तक पहुंचाने के लिए चाहिए बट इलेक्ट्रों के पास कानेटिक एनर्जी जीरो होनी चाहिए उस समय तो वह क्या होगा तो उसको क्या बोलते हैं threshold energy बोलते कहने का मतलब है आपने सब्सक्राइब तो वह इतना सफिशेंट एनर्जी अब्सक्राइब तक आज रहेगा लेकिन उसके पास ऐसे जी जीरो रहेगी क्योंकि इसके अब क्यों यहीं थ्रेस्ट एनर्जीक कि डेफिनिशन होती है कि यहां तक तो आज जाएगा बंट उसके पास कोई कानेटिक पहलते हैं नहीं और इसए इनर्जी वो क्या बोलते हैं या आप इसको इने इनर्जी भी बोल सकते हूं वो बोटे करते लोटा या वर फोंक्शन इसको याद रखेगा आई बात समाघना अब वर कंचन का फॉर्मला होता है एंची मू नॉट इस फोर मैंसे भी लिखे देड़ है एच तो मेरे प्लाइंट वाटाव नूट होता है थ्रेसोल फ्रिक्वेंसी तो क्या बोलते हैं थ्रेसोल्ड फ्रिक्वेंसी आई बैसा में क्या बच्छो यहाद के लिए रुआ तो फ्रिकवेंसी रिकवाइब अबंगों हो यहाँ पर कि आप इलेक्रमेडिक वेस कि एलेक्रमेडिक वेस कि क्या होगे बया फोट नहीं से अहाँ चैनल ऑर क्वोटम की सब्सक्राइब करके तक मेरा निकल सके नहीं नहीं हो पाए गार फिप्टीनց स्क्कुण इस फोटन के पास 15 जूल है और इसने इसने ट्रांसर किया एनर्जी उतनी तो इलेक्ट्रों बाहर निकलेगा बट उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी जीरो होगी यहाँ पे जो फोटन के एनर्जी हो किसके बराबर हो गई जल्दी बोलिए work function के बराबर हो गई यहां तक इसके बराबर होई work function के बराबर ही इस समझ में है लेकिन क्या अभी भी फोटो एलेक्ट्रिफ होगा होगा इस में होगा लेकिन मुझे फोटो करेंट नहीं भी लेगा क्योंकि देबो करेंट में करेंट वर्ड क्यूं यूज करम बाग को समझें यह आको मैं आके समझाओ को जिसके बाद हम यह सब पढ़ना क्योंकि आपको यह पता है इलेक्ट्रों के ट्रांसवर को करेंट फ्लो बोलते हैं याद है तो जब इलेक्ट्रों का फ्लो ही नहीं हुआ इलेक्ट्रों बाहर निकलेगा बट विदाओ काइनेटिक एनर्जी लेकि अगर मालो वर्ड फंक्शन 15 जूल है लेकि मैंने 17 जूल की एलर्जी ट्रांसवर करी उसके पास तो बहुए लेक्ट्रों 15 जूल तो अपने अंदर खर्च कर लेगा बागी सब ट्रांसवर करतेग तो remember one thing, photoelectric effect में one photon remove one electron या basically आप ये भी बोल सकते हो it is one photon one electron equation अब ये equation क्यों बोला समझो आपने energy दी कौन सी हम्यू इसको energy कितनी दी हम्यू दिया और बच्चे कीच एनर्जी किसमें चली गए? काइनेटिक एनर्जी में तो इस इस नौन आप फोटो एलेक्ट्रिक एक्वेशन भी बोलता है प्यारे बच्चा आपको समझ में आगया होगा मैंने आपको क्या समझाने कोशिश करता हूं समझो बात को यहां पर थोड़े एक important graph आता है यहां पर यह बहुत बहुत इंडर्स्ट्रिव टॉपिक है वैसे और आपको थोड़ा बहुत मुझे लगता है कि आपने फोटो एलेक्ट्रिफेट का प्रैक्टिकल यूस को किया होगा और वो प्रैक्टिकल यूस कहां पर किया होगा मैं आपको बता जनरल यह आप शॉपिंग मॉल में जाते ह होगे ठीक है बड़ी शॉरूं में जाते होगे तो देखो ऑटमेटिक डॉर वहां पर रहता तो ऑटमेटिक डोल इस बेस्ट ऑन दपोटिलेक्रिफेट जैसे याद करिए कुछ इस तरीके सा शिस्टम बना रहता है यहां पर सब्सक्रों करेंगा तो तो दरवाज़ा इस तरीके से डिल्प होते हैं जब पर नहीं करता है तो दरवाज़ा खुल जाता है जब करेंट फो होता है तो दरवाज़ा बंद रहता है तो यह इसी प्रिंसिपल पर आटमेटिक डोर जो होता है वो बेस्ट होता है तो यह समझे बात को क्या है क्या मैं हम्यू की काइनेटिक एनर्जी या काइनेटिक एनर्जी को मैं लिख सकता हूं हम्यू माइनस हम्यू नॉट क्या मैं इसका ऐसे भी लिख सकता हूं अगर मैं ग्राह्फ लॉट करू किसकी काइनेटिक एनर्जी ठीक करो किसकी की कायायनेटिक एनर्जी ओрал हिस एक्ष संबेंसा liner जिसको हम मुणोट कह से क्योंकि अगर इससे कम फ्रिकंसी ही तो अब आपको समझना बेटा इस इकल टूवाई एम एक्स माइनस सी सॉरी मैंस माइनस सी का गराप है तो इसका जो वाई इंट्रसेप्ट है वो नेगेटीव है बेटा तो नेगेटीव है तो कुछ कुछ सम्थिंग यहां से होते हुए इस तरीके से यह ग्राफ प्लॉट होगा यह आपको हद तक समझ मार गया हुआ कि प्रिक्वेंसी का ग्राफ क्या होता है ठीक है पर बच्चो इसके बाद हमारा नेक्स टॉपिक आता है लाइट इंटेंसिटी लाइट इंटेंसिटी जिस से हम अगुए सो हम इसे भी दिनोट करते हैं तो इसको हम इसे भी डिनोट करते हैं तो पहले होता किया मैभा देंसे हम ल aika का सिर्फ एनर्जी एक वाइड पर यूनित एरिया पर यूनित टाइम क्याने का मतलब आई बराबर क्या होगा कि टोटल एनर्जी एक पर यूनित अरिया पर यूनित टाइम इसका मज़बिया होगा एक कोडम की एनर्जी किती होती है होती है तो प्र यूनित एरिया एक पर यूनित टाइम आई तो इस इस यूर इंटेंसिटी अब आप समझो कि इंटेंसिटी मतलब इससे वामने डेफिनेशन बताई बिट ब्राइटनेस जैसे आप रेड गलर देख ब्राइट कलर दिखना है मतलब क्या अब यहां पे समझो ब्राइट उडल वो क्यों हमें लजर आता है देखो फ्रिक्वेंसी कॉंस्टेंट रहती टाइम कॉंस्टेंट रहेगा यह कॉंस्टेंट रहेगा मतलब इंटेंसिटी डिरेक्टी प्रोपोर्शनल टू नमबर प्रोटों कहने का मतलब है कि जब रेड कलर आपको बहुत ब्राइट दिखता है तो बहुत जादा गिर रहा है और थोड़ा तो क्या होगा सब्सक्राइब मतलब इंटेंसिटी डिरेक्टी प्रोपोर्शनल टूंस चीक है आप समझने यहां पर एक वाट तर्म आता है यहां पर जो नेक्स ट्रम आता है नमारा इसके बाद जो हमारा नेक्स टॉफिक आता है अब में इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है इसके बाद जो हमारा नेक्स टॉफिक आता है समझो बात को अब में इंटेंसिटी का मतलब क्यों समझाया है वो समझो इंटेंसिटी का मतलब इसके मैंने समझाया कि सपोस करो कि यहां पर आपके पाद दो सब्स्टांस है ठीक है पोटो एलेक्ट्रिक सब्स्टांस अब बात को समझना थोड़ जान से ठीक है मालो यहां पे yellow color की light मैंने डाली, कौन से color की? yellow color की, यहां पे भी मैंने क्या डाली? yellow color की, लेकिन यहां के intensity 1 रखी और यहां के intensity 2 रखी, intensity मैंने अलग लग रखी, तो मालो कहने मतलब यहां per second अगर मुझे 50 number of photon मिल रहा है, तो यहां मुझे per second 100 photon मिलेगा, तो मैं यह बोल सकत यहां i2 is greater than i1, क्योंकि यहां मुझे 100 photon per second मिल रहा है, यहां मुझे 50 photon per second मिल रहा है, तो बात समझो, तो जैसे ही light, यहां पे electromagnetic wave टकलाएगा, तो यहां से electron बाहर निकलेगा, with kinetic energy ke1, और मालो यहां पे निकला with kinetic energy ke2, मेरा question यह है, कि क्या kinetic energy 2 बड़ा होगा kinetic energy 1 से, या kinetic energy 2 छ क्या होटा होगा kinetic energy 1 से, सोचो खड़ा दिमाग लगाओ, क्या होना चाहिए, कुछ बच्चे ऐसा सोच रहें कि सर, नंबर और photon जादा गिर रहा है, तो इसकी kinetic energy कम होनी चाहिए, क्योंकि यहां तो आपने 50 बोला, यहां आपने 100 बोला, मतलब जिसकी intensity जादा, उसकी kinetic energy भी जादा बट ऐसा होता नहीं है, अब आप ऐसे समझो बात को कि सपोस करो कि यहां यह यह ग्लास लैव है, ठीक है, मैंने बोला कि इस ग्लास लैव में पिंक पॉंग बोल्स आपने देखने हो कि छोटे छोटे बोल्स जो जो जम करते रहते हैं, आपने खेले भी होंगे नहीं तूटेटा, ठीक है, मैंने यहां पचास पिंक पॉंग बोले और और सो पिंक पॉंग बोले लेता हूँ मैं, क्या तब भी हो तूटेगा, नहीं तूटे लेगे, अगर मैंने सिर्फ एक बास्केट बोल लिया और उसको थैका कांछी क्लास के पर तो शाल वो तूट स कहने का मतलब क्या है बेटा, कहने का मतलब यह है कि intensity सिर्फ नंबर ओफोटों को डिपेंड करते ही है, और हर फोटों का frequency या energy तो सेम है, energy का कमेने को discussion नहीं किया, क्योंकि यह भी yellow light है, यह थोड़ा जादा bright है, यह थोड़ा कम bright है, बर frequency तो सेम रहेगी न, जब ट्रिक्र का मतलब यहां पर यह होगा, के 1 is equal to के 2, मतलब दोनों की kinetic energy क्या रहेगी इस केस में, सेम रहेगी, तो मैं बोल सकता हूँ, important की intensity is independent of kinetic energy of light, किसी light intensity कभी भी kinetic energy पर depend नहीं करती है, तो यह बास आपको जहां तक समझ में आ गए, कि भाईया, यहां 50 पड़े हैं, 100 पड़े, ठीक है, हो सकता है, पचास के 50, ज्यादा elektro निकालेगा, यहां 50 photon गिरा, तो 50 electron निकालेगा, यहां 100 photon गिरा, सफ़स्केर 100 electron निकालेगा, लेकि energy में कोई फरक नहीं आएगी, energy दोनों case में क्या रहेगी, सेन ही रहेगी तो यहां तका आपको बात सारी समझ में आ गई होंगी सब्सक्राइब आपको मैं क्या कहना चाहिए अब यहां पर आ रहे और दूसरा ग्राफ अग्राफ कौन सा यह यह ग्राफ हो गया आपका करेंट का करेंट वरसस्थ फ्रिकर्इनशी तो सब्सक्राइब कर आपको पड़ता है कि आपको फोटोटो इलेक्रिकों कोमीनोड से ही चाहिए यूँब आपको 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 एपको सब्सक्राइब और जैसे और intensity बढ़ा गए यह हो गया I3 तो मैं बोल सकता हूँ I3 is greater than I2 is greater than I1 तो आप पुछ से अबसर्व करो I3 का current जादा है I2 से और I2 का current I1 से जादा है तो आप देखो ना जैसे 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 बढ़ता है तो ऐसे जैसे current भी क्या होगा intensity बढ़ रही है तो ऐसे current भी बढ़ता है तो यह नेचर होता है graph का current versus intensity का sorry current versus frequency का तो यहां तक आपको बात समझ में बढ़ा चीक है तो this is your second graph, third point जो हमारा आता है समझो अब इसको experimental demonstrate पे formals समझा होगा क्यों ऐसा इसके पीछे concept यह मैंने पोटो एलेक्टिक सकता हूं यह मेरे क्या होगा पोटो एलेक्टिक सकता हूं देखो जब तक यह वी बोल्ट है और यह एडजस्टेबल है इसको मैं एडजस्ट कर सकता हूं ठीक है यहां पे ammeter लिखा ammeter किसलिए होता है एक ऐसा device जो current को measurement करता है ठीक है ammeter हम उसको बोलते ठीक है अब आसमनना अगर यह positive तो यह positive electrode होगा यह negative electrode देखो मैं समझाने की क्या यहां पर यहां पर कुछ नहीं है और यहां पर यहां पर कुछ नहीं है जब तक यहां पर switch on मालो यहां पर अभी मैंने switch on off रखा है तो यहां पर कोई potential difference होगा नहीं यह कोई potential difference नहीं होती है नॉर्मल ही इलेक्ट्रोड के जैसे बिएवर करेगा ठीक है जैसे ही कुई light मालो यहां पर पढ़ती है तो इलेक्ट्रों क्या होगा बाहर निकलने की कोशिश करेगा विस सम्काइनेटिक एनर्जी विस सम्काइनेटिक एनर्जी और आपको पसा है फ्लो ऑफ इलेक्ट्रों को ही हम क्या बोलता है फोटो करेंट बोलता है इसी क्योंकि यह जो करेंट ऑफ फोटो करेंट भी बोलता है तो यहां तक बात आपको समझ महाए होंगे बढ़ता मैं इस देखा इनर्जी और कोई फरक नहीं होता है लेकिन अगर मैं बात करूं कि सपोस्ट करो कि भाया आपने दो इंटेंसिटी का लिया एक आईवन और एक आईटो और अभी में बढ़ा है तो मालो आईटू में 100 इलेक्ट्रों निकल रहे हैं और आईवन में 50 फोटों निकले नॉटें इलेक्ट्रों ito-son sure i episode fataq निकल रहे हैं और आईवन में पचास पॉट्रों निकले है तो सो पोटान सो इलेक्ट्रों के निकाले गा तो फुलो औंप आप चार्ग एलेक्ट्रों मतलब किया चार्ज तो चर्ज्ज मृतिप्लाइं करतो हजैगर और एक 50 हम यहां तक आपको पहले बता हैं तो जिसकी इंट के जादा होगी पेटा उसका करण भी यहादा होगा तो मैं लिख सकता हूं कि इस जारेफी प्रोपोसेट फोन घड़ा किरा उस पिर्फ दिक्कत आई कि अब कि आहां से समझ सकते हो किरेस सो फ्रिक्वरसेक्वर्क सब्सक्रिक्ष y chemical algae बढ़ते जाते हैं तरह आप यहां से समझते हैं फिर से जो फोटन लिए मैंने एक लाइट में पचास निकाले की टेंडेंसी एक में यहां बहुत है सब्सक्राइब निकाने की इसका मतलब है करन्ट जादा होगा आइवन से वह से बात है क्योंकि वह नमबर ऑफ करेंट ज्यादा निकाले तो उसका करेंट की वेल्य क्या होगी यहां में जो रीडिंग मिलेगी आपको समझना आया होगा अब मैंने क्या किया यहां पे क्लोस कर दिया पहले तो सर्कुट ओपन था यहां पे कोई फरक नहीं डाल रहा था लेकिन जैसे ही आप स्विच ओफ करोगे तो अगें यह नेगेटिव चार्ज हो जाएगा पोटेंसर डेलप होने के बज़े से यहां पे इलेक्ट्रिक फिल जनरेट होगा अब आपको पता है एक चार्ज पे फोर्स जो लगेंगा उसके अपोजिट डेरेक्शन में नेगेटिट और पॉजिटिव लगता है और उस फोर्स की वैल्यूम मैंने क्यूँ इ बताई ती ज ज्यूम होगी और आप गसे जशे जयासे बढ़ाते जातैं यहां पर कौस क्या होते जायेगा मतब यहां पर जाकर प्यांब ज़ाल जिस पोटेंशियल पे फोटो एलेक्ट्रों रुख जाता है उसको हम क्या बोलते स्टॉपी पोटेंशियल यहां में लिख देता हूं अजो फोटेंशियन बोलह पूटेंशियल विख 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 कि पोटो E सिर गट्रों a रुट्रों cultivator विख फोटेंशियल यहां विख अट विख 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 यह था स्टी reading इसको मैं V-not से रिफरेजेंट कर दीगा, इसको मैं V-not से रिफरेजेंट कर दीगा, अब बात कहने का मत्रब यह है, कि stopping potential का और accelerating potential, दो potential मैंने आपको यहां जिकर किया था, कभी, यह by m ratio accelerated potential वेगा जो मैं आपको बताया था stopping potential, accelerated potential almost same होता है, अगर नहीं समझ मारा है तो फिर से देख लाओ, सबस्कोर यह positive लेटर और यह negative लेटर, अगर यह क्या है, कोई बैटर से connected है, ठीक है, यहां पे कोई electron है, जैसे ही potential वी मिलेगा, तो यह इस तरफ दौना चालू करेगा, क्योंकि यहां पे क्या था, potential जैसे मि बाहर निकाल जाएगा, and the potential energy is converted into the kinetic energy, right, वैसे ही, अगर मानो कोई electron है, आ रहा है, उसी kinetic energy से, उल्टा सोचो, कि वही electron इस kinetic energy से जा रहा है, तो यहां पे आके क्या हो जागा, stop हो जाएगा, और जिस voltage पे, जिस potential पे stop होगा, इसका मतलब क्या हो, so stopping potential होते है, मतलब अगें यह kinetic energy potential energy में करवाट हुई है, फिर, अगर मानो जो voltage, या जो potential मुझे electron को stop करने में काम आता है, तो उसको में stopping potential होते है, और जो potential मुझे electron को accelerate करने में काम आता है, तो उसको म क्या बोलते है, क्या बोलते है, accelerated potential, तो आपको यहां तक बात clear हो गई होगी, तो आप बेड़ा यहां से समझ है, कि देखो, यहां पर आगें kinetic energy किसमें करवाट हो रही है, इस case में kinetic energy करवाट हो रही है, potential energy, क्योंकि electron यहां से निकला, है with having kinetic energy, यहां पर आके stop हो गया, मतलब काईनेटिक energy किसमें करवाट हो चुकिक है, potential energy में, तो हमेसे याद रगना कि यहां पर काइनेटिक एनरजी किसके बराबर हो गया पोटेंचल एनरजी और पोटेंचल एनरजी को क्यों भी लिखते है तो क्यों मेरा हो गया E और जिस पोटेंचल के हो गया वहोता है V not तो आई बास समझें नाउ वड़ा अब हम्यू पराबर क्या होगा है एक्ष म्यू नॉट प्लस के ही क्या मैं हम्यू इक्वर्ट टू एक्वर्ट प्लस विगण भी लिख सकता हूं अब देखो जैनली हार equation में आप क्या करते हो देखो energy conservation लगाओ energy conservation लगाओ यहां से सब्सक्राइब उपर आले case में तो यहां पे potential generally क्या होता है? kinetic energy one plus potential energy one equal to kinetic energy two plus potential energy two यही तो equation लगता है general equation initially उपर आले case में क्या था मेरे पास potential energy था potential energy था but kinetic energy zero था बाद में potential energy किसमे convert हो गया? kinetic energy यहां से बाद निकल गया तो potential energy क्या हो यह मेरा zero हो गया तो वही हमेशा यह लगता है तो यहां पी मेरे यह kinetic energy convert हो गया potential energy था that is equal to EV0 तो यह मेरा photoelectric equation का photoelectric fat का equation बना ठीक है तो अगर मैं बात करू जो मेरा तीसरा graph है ठीक है तीसरा graph आपको क्या है potential potential difference versus current ठीक है अब आपको पता है कि यहां से जैसे जैसे में जाओंगा तो potential क्या होगा मेरा बढ़ेगा यहां से जैसे potential जाओंगा तो मेरा potential बढ़ेगा तो कुछ पॉइंट है मेरा current कुछ यहां पर जब मेरा potential V था तो current के value मुझे यहां इस तरीके से मिली current क्या होगा दीरे-दीरे क्या होगा घटेगा और किस point पर घटेगा जहां पर मेरा potential difference V0 होगा उस case में electron का movement क्या हो जाएगा and potential difference V0 के वैसे plot of photoelectric current के वह नहीं क्या जाती है 0 जादी तो यह पहला graph है ठीक है उसी तरीके से माल लो 3 current लिया जिसकी 3 intensity की ठीक है यह again current versus potential है ठीक है again graph का nature तो एक ही होगा बेटा लेकिन यह तीनों की तीनों क्या होंगे एक ही point पे आके मिलेंगे अब आप सोचों के सर इसकी तीनों light की तो intensity अलग है intensity अलग है तो current भी क्या होगे different होगे तो यह V0 P क्यों आके रुक रहे है simple सा बात है बही है current किस वज़े से मिल रहा है मुझे flow of electron electron flow हो रहा मतलब उसके पास speed है speed है मतलब kinetic energy है और kinetic energy कभी भी intensity पे depend नहीं करती है इसका मतलब वह यहां जाके हर intensity वाला current जाके रुख जाएगा तो यहां तक आपको प्यारे बच्छों समझ पाए गोएंगी मैं आपको क्या समझाना चाहता हूं ठीक है अब इसके बाद हम कुछ पुछ अच्छे questions करेंगे आपको करते हैं आज के ससन बड़ा लंबा जाने वाला है तो अच्छे से बैठिएगा ठीक है ना अगर हम कुछन्स करना चालू करेंगे है तो थोरी पार्ट हमारा यहां पर पूरा खतम हो चुक है अब सिर्फ हमारा अच्छा नुमेरिकल पाट बाचा फोट एलेक्ट क्योंता पूर आज कर अच्छा बाचा वाल फ एलेक्ट ओ लाट रप लाट उए वड़ बाचित वड़ दोगन्स क्योंता नप्रीज सब्सक्राइचा है best the question 1 when a light when a light with lambda of 400 nanometers falls on a surface of any electrons with kinetic energy equal to 1.05 10-25 joules per mole are emitted are emitted Ella what is what function second what is maximum what is maximum wavelength of light what is the maximum wavelength of light that will that will emit electron ticket now second question our when a certain wavelength when a certain wavelength when a certain matter sorry when a certain matter was irradiated was irradiated with light of with light of mu equal to 3.2 10 to power 16 hertz the frequency the photo electron emitted the photo electron emitted has twice the has twice the kinetic energy kinetic energy as did the electron as did the electron emitted when the same when the same metal irradiated with light of frequency equal to 2 into 10 to power 16 hertz calculate mu not of metal as of metal plaster the same on the same amount of the same day if you can add the inclusion and to the same time too as part of the other on the same time as part of the same time as part of the context of the same thing such as part of the other on the same time as part of the same day's of electron, stop the ejection of electron from metal is 0.24 electron gold. Calculate the work function w when radiation of wavelength 2480 armstrong strikes the plate. चलो बड़ा, समझे जान से, ठीक है, पास्स कोश्चन हमारा क्या है, ठीक है, पास्स कोश्चन है, एक लाइट है, जिसका वेवलंद 400 nm है, कोई सर्फिस से पॉल्स कर रहा है, sodium के, और kinetic energy नहीं कर दा है, joule per mole emitted, तो याद करिए, पोटो एलेक्ट्रोन हमेशा मेरा वन पोटोन बन इलेक्ट्रोन पे वैलिड होता है, तो यहां पे तो उसने एक मोल कर दी है, तो कानेटिक हो जाएगा, जूल में आ जाएगा, अब याद करिए, का energy मेरा किस फॉर्म में है, energy निकाल सकते उस लाइट की किर्दी होगी, तो 400 nm रद तो क्या कर सकता है, 1240 divided by 400, याद है, 1240 divided by lambda nanometer में ले दिर बही चीज़, यह लेक्रोन में हो गया, क्योंकि यहां पे जूल में, इसको भी जूल में करवड करता है, तो 1.6 10 दिस to minus 19, तो मैं लिख सकता हूँ, E equal to क्या होगा, E बराबर क्या होगा, W plus H, kinetic energy, इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब energy में ले पस कितना है, 1240 divided by 400 into 1.6 10 दिस to minus 19 is equal to work function plus kinetic energy, 1.05 10 दिस to 5 divided by 6.0 23, 10 दिस to 23, यहां से आप subtract करके work function निकाल से तो सबसरो वो answer तो मेरा किसी में आएगा, जूल में आएगा, राइस कुशन क्या होगा, what is the maximum wavelength, तो याद करिए energy, इसलिए मैंने word minimum energy बोलाता है, याद है the minimum energy required to eject the electron from the surface of the metal without having any kinetic energy is called work function, तिसका मना minimum energy से क्या होगा, maximum wavelength, यही का maximum wavelength होगा, कुछ मत करो, hc by lambda के क्या कर दो, equate करो, that is your minimum, अगर नेनोमेटर में होगा तिसी को काम करना, 1240 by lambda minimum कर देना, electron volt में है, इसको फिर आपके electron volt में convert करना पड़ेगा, जाना ना, वैसे मैं लेम्दा से क्वेट कर चांसल इकला देना, ठीक है, now question number second, क्या बोला, when a certain metal with a irradiated with a light of frequency, the photo electron emitted has a twice as kinetic energy, दो मैं मेरे पास भईया, दोनों में electron energy wave जा रहा है, लेकिन एक में frequency जो दिया हुआ, 3.2, 10 का पावर 16, यहां से suppose करो, electron के kinetic energy के बन है, और जब second पे frequency पड़ रहा है, second metal पे जो energy पड़ रही है, जो wave पड़ रहा है, इसकी frequency है, 2 into 10 का पावर 16, तो यहां से जो electron निकले गा, उसकी kinetic energy के 2 बोल रहा है, क्या बोला है, कि the photo electron emitted has twice the kinetic energy as did the electron emitted, when the same metal irradiated with the इतना, मतल्ब अगर इसका kinetic energy के है, तो इसका kinetic energy twice of के है, तो बोला है, कि यहां पे जो kinetic energy मिलेगी, उससे दुगनी मुझे यहां पे मिलेगी, तो इसने यह बात बोली, ठीक है, इसका मतल्ब यह होगा, कि Hμ1 बराबर क्या होग देखो, मुझे नोट क्यों ही चेंज होगा, क्योंकि मैटल उसने सेम रखा है, तो यह वर्फ फंक्शन चेंगी होगा, सेम मैटल का, सेम ही वर्फ फंक्शन होता है, समयन में ही वर्फ, Hμ2 बराबर क्या होगा, Hμ0 प्लस के 2, अगर मैं इसको, तो Hμ1 मैनस Hμ0 इक्वाल अगर तो मैं इसको, डारेक्ट, Hμ2 माइनस Hμ0 divided by Ke2, यह मैं घर लेगा और दोने क्वेशन को डिवाइड का दे, H, H, H cancel होगया, Ke1 divided by Ke2, तो twice of Ke1 by twice of Ke, तो यह 2 हो जाएगा, 2 हो जाएगा है यहापे, अब मैं क्या कर सकता हूँ, मु1 माइनस मु0 इक्वाल टुट टॉट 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 क् बखर पूर्टो फिर्टोल थान पर आफ पॉर्ट indicates मतलब इस टॉप हो गया जैक्शन मतलब यह जो दिया हुआ वह आपके लिए क्या होगा इसको भी एनर्जी निकालो टोटल एनर्जी हो जाएगी मेरी कितने टोटल एनर्जी आपके हो जाएगी 1240 by 1240 by 12400 248 2480 armstrong क्यांकि armstrong में इसले 12400 यह हमने ठीक है इस और इस तो यह हो जाएगा 10 10 by 2 तो यह हो जाएगा 5 electron volt then what is work function work function is nothing but energy minus ke so that is 5 minus 0.24 so that is nothing but 4.76 okay 4.76 electron volt so this is your work function so I hope that you can understand all the time so moving on next question आप फुड़े आपने 57 question करने है फोटे लेक्रिकर इफेक्ट पे और इसको खतम करना कल से next topic पर आप आप okay now next question क्या बोला है मारा question number four question number four light of light of lambda is not the hour to 80 nanometer is used in is used in photo electric experiment photo electric experiment with with ally w barabar 2.5 electron volt find find and a maximum kinetic energy maximum kinetic energy second second बोल रहा है stopping potential आसां कुशा है रहा है hope so चिकेट now fifth number question number five question number five question number five has stopping potential versus frequency is given graphical question अबेट आई कोड़ा ज्यान लगाईएगा suppose कर ये कुछ इस तरीके से हुआ इस चिए डी इन बोल्ट ये कुछ यहां से इस तरी किस होगा, ठीक है, यहां पे बोल्ट, और यहां पे जो वोल्टेज का जो रीडिंग दिया इसने, यह है 1.656 वोल्ट का रीडिंग है, ठीक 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 है सब्सक्राइब तो यह जाएगा आपका मेरे साफ से सब्सक्राइब था थाइड अअच्वाइब पॉर पॉर फॉर टो इलेक्ट्रों ऑच्ञसुन। अब उसक्रें बार पांक्चर दिया हुए कितना तो फाइड फाइपलेक्ट्रों गोल इंभड इस दा किने डिक कुछ मत करो एनर्जी माइनास डबलो तो कितना हो जाएगा 4.42 माइनस 2.5 एप्रोंसिमेटली 1.92 एलेक्ट्रों गोल्ट आ जाएगा अब यही मुझे पता है काइनेटिक एनर्जी इक्वल्ट इस्टॉपिं पोटेंशल तो यह कितना है 1.92 एलेक्ट्रों बराबर क्या हो जा है और क्या यह और इसको मैं क्या कर सकता हूं कैंसल कर सकता हूं क्यूं अब देखो आप इसी एलेक्ट्रों बोल्ट को जूल में करने के लिए 1.6 10 देस्टो मैंस 19 से मुल्टिप्लाइब करेंगा वोल्टेज और मेरा बन होता है यह कि पहले आपको पता ही तो क्यों ना मैं इसको डिरेक्टी एंसर को दिए तो वोल्टेज आपका जाएगा बन पर नेंट तो इसका सॉलुशन देखो क्या बोला है रेशियो में निकालना है वोल्टेज वसिस फ्रिक्वेंसी अच्छे एक और था यहां पर 10 देस्टो 14 के पार्म में 10 देस्टो 14 हर्ज इंटो 10 देस हम्यू पराबर जो होगा डबलू प्लस इवी नॉट क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ पोटेंचल वसिस तो क्या मैं इसको लिख सकता हूँ इवी नॉट इस इक्वाल टू हम्यू प्लस डबलू तो वी नॉट बराबर जो होगा वो जाएगा हम्यू प्लस डबलू बाई यह इस फॉर्म में आएगा बसलब देस ही जो वाई इक्वाल टू इवी नॉट बराबर होगा एक्वाल माइनस डबलू बाई यह कुछ इस तरीके से फॉर्म है तो यहां पे क्या मेरा नेग्टिव प्लस डबलू होगा तो समझो यहां पे एक्वाइए मुझे क्या मिल रहा लोग मेल रहा और दो मेरा क्या होता है तो इसलो एख उप ग्राफ के बराबर होगा ग्राइटर को यह लिए पर्पेंटिवरेंग्टिवलार पॉन बेस तो यह हाइड कितनी है 1.656, 1.656 divided by, यह distance कितना आदा? 5-14, 4 into 10-14, तो h by e की जो value जो आईगी मेरी, approximately आती है, 0.414, 10-14, ठीक है? यतना आया? यह तो मेरा पहला कुशन कहता हम, अब आपको निकाला वल्क फॉंक्शन, देखो, आपको पाता है, यह जो distance होगा, मतलब यह जो intercept होगा, यह W by e होगा आपका, ठीक है? यह theta है, तो यह भी क्या होगा आपका? theta ही तो होगा बेटा, तो अगें 10 theta का लगा दो, 10 theta बराबर, अगें यह आपने मेरा क्या होगा? पर्पेंडिकोलर अपन बेस, तो पर्पेंडिकोलर मेरा कितना होगा? W by e, बेस कितना है मेरा? 1 into 10 raise to 14, यहां का distance कितना? 1 into 10, 0 से बाद है यह, 1 into 10 raise to 14 है, 10 मेट है के वेलिया आपको पाता ही है, तो W by e की value जो आएगी, वो आएगी जो मेरी, इसको मैं यहां यहां ठीकर सा मुटिप्लाइक कर दो, तो 0.41, 4 into 10 का पावर 14, into 1 into 10 का पावर, यह minus 14, 14 अगर 14, cancel हो जागा, तो W by e की जो value आएगी, 0. 0.414, तो W function जो हो जाएगा, 0.414, 1.6 10 raise to minus 19, तो यहां तक आपको सारी बाते समझ में आगेंगे, क्लियर हो गई होंगे, ठीक है, तो यह हमारा आज का लास सेसंदा, पोर्ट एलेक्रिक्त पर, और मैंने जितने नमबर अच्छे questions possible थे, मैंने आपको समझा दिये, और आप जाके आप डिपी पोर्ट एलेक्रिक्त की डिपी आप सॉल्व कर सकते हो, तो आपने आज का अच्छे से एंजॉय कियागा, थैंक्यू, बेरी मैंच,